नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। आज जैसा कि हम लोग jpsc को केंद्र में रख करके जो syllabus का जिक्र कर रहे थे, उस कड़ी में हम लोगों ने हिस्ट्री पोर्शंस का और ज्योग्राफी पोर्शंस के सारे मैक्रो एंड माइक्रो syllabus को हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है। छोटे-छोटे सारे उसमें पॉइंट को और टॉपिक्स को हमने डिस्कस किया था। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि jpsc का जो polity का सेक्शंस और गवर्नेंस का सेक्शंस में हम लोगों को किस-किस टॉपिक को कवर करना है और क्या-क्या अच्छे से हमें तैयारी करना है, किन-किन टॉपिक को ज़्यादा वेटेज दे करके चलना है, ताकि आने वाले जो exam है उसमें पीटी प्लस मेंस की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हम कर सकें। तो इस सेगमेंट में अगर हम देखें तो झारखंड का जो अगर हम jpsc जो exam है तो ऐसा नहीं है कि केवल आपका मेंस में सिर्फ और सिर्फ Indian Polity ही आएगा। Indian Polity के क्वेश्चंस तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन आपको झारखंड के सिचुएशंस को कोरिलेट करके आपको exam लिखने होंगे। तो चलिए पहले हम लोग उस बॉडी को समझते हैं, उस टॉपिक को समझते हैं जो एक्चुअल में polity है हमारा। तो अगर हम Indian Polity को अगर डिवाइड करें, अगर बाइफर्केट करें उसको हम, तो जो हमारा syllabus के jpsc वाले syllabus में जो स्पष्ट जो मेंशन है उसमें लिखा हुआ है Indian Constitution, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी बोलते हैं उसे। नेक्स्ट जो है हमारा पढ़ने के लिए वो हमारा पबेड इसे बोलते हैं शॉर्ट में, public administration and good governance, right. And third जो है हमारा सेक्शन वो है डिसेंट्रलाइजेशन। डिसेंट्रलाइजेशन में हम उन सब चीज़ों को पढ़ते हैं जो लोकल गवर्नेंस होती है, यानी रीजनल गवर्नेंस, जैसे पंचायती राज व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे और Municipalities के बारे में पढ़ेंगे, राइट। अब इन्हीं सेक्शंस को हम लोग आगे देखते हैं कि Indian Constitution में कौन-कौन से टॉपिक हमारे exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, या इधर वो हमारा पीटी का exam हो या मेंस का exam हो। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का अगर हम बात करें तो उसमें हमारा सबसे पहला देखिए किस तरह से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण का जो कह सकते हैं कि किस तरह से इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा है, किस तरह से इसका इवोल्यूशन हुआ है हिस्ट्री का और इसके फीचर्स क्या है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री का जो है पोर्शन यानी कॉन्स्टिट्यूशन का जो इतिहास रहा है उसको। तो इम्पोर्टेंस हम समझेंगे कि आखिर कॉन्स्टिट्यूशन का इम्पोर्टेंस क्या क्यों है, आखिर कॉन्स्टिट्यूशन का होना इतना ज़रूरी क्यों हो गया था कंट्री में, और कॉन्स्टिट्यूशन का फीचर्स क्या है, क्या इसका काम है। हिस्टोरिकल इवोल्यूशंस को देखेंगे कि आखिर अचानक तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो तुरंत नहीं लिखा गया, उसके पहले उसका कुछ फ्लैशबैक में, उसका बैकग्राउंड में कुछ तो कहानियाँ रही होंगी, उसके बारे में जानना है। फिर जब संविधान को लिखा जाने लगा तो उसके लिए एक असेंबली बनाई गई जिसको हम लोग कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहते हैं। उसके बारे में जानना है कि उस असेंबली में कौन-कौन लोग थे, उनकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे, कितना समय लगा, कितनी बार बैठकें हुई, है ना, इन सब चीज़ों को। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कॉन्स्टिट्यूशन का, सैलेंट फीचर्स क्या हैं, unitary features and federal features. बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे संविधान में ऐसा प्रावधान है कि कब हमारा जो इंडिया का जो पावर है वो यूनिटरी पावर में बदल जाती है और हमारा जो व्यवस्था है वो फेडरल फीचर्स क्या है इसका, यानी केंद्र यानी यूनियन और स्टेट, ये दोनों के बीच में जो हमारा कोऑर्डिनेशन है, जो एक प्रकार से फेडरल फीचर्स है, उसके बारे में जानना है। उसके बाद जो भारत में हमारा गवर्नमेंट का जो फॉर्म है वो है हमारा parliamentary form of government. Parliamentary form of government को जानना है। उसके बाद प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, आखिर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है? ये प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आपको यूएसए में देखने को मिलता है, वहाँ का राष्ट्रपति सर्वोपरि होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जो सुप्रीम अगर कहा जाता है तो पीएम को माना जाता है ना। तो इस चीज़ को भी जानना है, दोनों का डिफरेंसेस को भी समझने की ज़रूरत है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक इसी चैप्टर का लास्ट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का, वो है पार्लियामेंट्री वर्सेस प्रेसिडेंशियल सिस्टम। आखिर पार्लियामेंट्री सिस्टम और प्रेसिडेंशियल सिस्टम में क्या डिफरेंसेस है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात को ध्यान दे के चलिएगा। डायरेक्ट यहाँ से आपका मेंस का क्वेश्चन बन सकता है कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में एक्सप्लेन कीजिए या प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को आप एक्सप्लेन कीजिए। ज़्यादातर जो चांसेस आने का वो पार्लियामेंट्री का है, क्योंकि इंडिया इसी चीज़ को अवेल करती है। या फिर आपको डिफरेंस पूछ लिया जाएगा, है ना, या फिर आपसे यह भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे लास्ट अभी आप अगर न्यूज़पेपर में अगर देख रहे होंगे <clears throat> लॉकडाउन के टाइम में, तो बहुत सारे द हिंदू के न्यूज़पेपर में आर्टिकल छपे हुए थे कि आखिर जो भी काम है या फिर ऐसे जो चीज़ें अब देखा जा रहा है कि इंडिया में सब कुछ जो काम है वो पीएम के थ्रू हो रहा है। तो पीएम एक प्रकार से जो है वो तो हमारा सारे का सारे प्रतिनिधि का चुने गए, सेलेक्ट सेलेक्ट किए हुए एक हमारा रिप्रेजेंटेटिव है कंट्री के। लेकिन आपका यूएस में भी यही है, जो प्रेसिडेंट हैं तो वहाँ पे प्रेसिडेंट जो कहते हैं वही होता है, यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर कहते हैं वही होता है। तो क्यों ना इंडिया को हम प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कर दें। आखिर हम भाई पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को क्यों कैरी कर रहे हैं अभी तक, जब हमारा सर्वोपरि एक ही आदमी कर रहे हैं तो हम क्यों नहीं प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की ओर मूव कर जाएं। और इसका दूसरा फैक्ट ये बताया जा रहा था उस टाइम कि हमारा प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो है, अभी आप देखते होंगे भारत में विधायक खरीदने का चलता है आपका खरीदारी, विधायक खरीदो, है ना, को होटल बुक करके। तो भाई ये जो चीज़ें हैं इस चीज़ को कैसे ख़त्म किया जा सकता है? हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम को ला करके ख़त्म कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आर्टिकल में लिखा गया था, जैसे कि मैंने मैं पढ़ा था, उसको देखा था। तो आप इस चीज़ को बड़ा एक प्रकार से डिटेल से पढ़िएगा, क्योंकि देखिए जो रेडीमेड चीज़ें हैं आपका, जो स्टैटिक पोर्शंस है, उसको तो पढ़ना ही पढ़ना है कि क्या है नहीं है, लेकिन इसका फिजिबल क्या है, इसका इम्प्लीमेंटेशन क्या है, क्यों ज़रूरी है, तो इसके हमें क्या बेनिफिट मिल सकता है, इसके बारे में जानना ज़रूरी है। वरना रट्टाफिकेशंस की तरह से और जो सभी स्टूडेंट जिस तरह से पढ़ते हैं उस तरह का एटीट्यूड और अप्रोच लेकर के नहीं, उसका क्या एग्जीक्यूशंस हो सकता है इफेक्टिव, उसको जानना ज़रूरी है। वो सारे डिस्कस तो syllabus डिस्कशन के टाइम पे नहीं किया जा सकता, लेकिन फिर भी चलिए अब प्रियम्बल के बारे में हमें पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रियम्बल से क्वेश्चंस आना एकदम हंड्रेड परसेंट स्वाभाविक है और इससे हमारा पीटी के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं। तो प्रियम्बल जब पढ़ रहे हैं तो प्रियम्बल के बारे में पढ़ेंगे, तो प्रियम्बल का फीचर्स क्या है, इसका वैल्यू प्रीमिसेस क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में, और इसका टर्मोलॉजीज को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके टर्मोलॉजी को जानना। जैसे देखिए यहाँ पे टर्मोलॉजी में आपको डेमोक्रेटिक क्या है, सॉवरेन क्या है, सोशलिस्ट क्या होता है, secular, republic, justice, equality, liberty, fraternity and integrity, इन सारे चीज़, इन सारे वर्ड्स को आपको बाकायदा बहुत ही अच्छे तरीके से इसके डेफिनेशंस आपको पता होना चाहिए और इसका क्या मतलब है। देखिए ये जो जितने भी वर्ड्स आप देख रहे हैं, यही सारी चीज़ें हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस को बिल्कुल डिफाइन करती है। यही सब चीज़ों का आगे का एक्सप्लेनेशन है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। अब अगर हम बात करें तो आता है नेक्स्ट चैप्टर के रूप में सिटीजनशिप। सिटीजनशिप को अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ेंगे तो ये आर्टिकल हमारा फाइव से लेकर के एलेवन आर्टिकल तक ये जिक्र किया हुआ है सिटीजनशिप। इसमें हम लोग बेसिक फीचर्स में देखेंगे कि आखिर जो कॉन्स्टिट्यूशनल इसके क्या बेसिक फीचर्स हैं, इसका मेथोडोलॉजी क्या है किसी भी पर्सन को सिटीजनशिप गेन करने का, गेट करने का, कौन-कौन से मोड हैं कि आप उससे अपना सिटीजनशिप को आप लूज़ कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ डुअल सिटीजनशिप क्या हमारे यहाँ पे डुअल डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है या नहीं है। जैसे यूएस में आपका डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है, वहाँ पे एक स्टेट का अलग होता है और एक पूरा का पूरा कंट्री का अलग होता है, है ना। तो इस तरह का है डुअल यहाँ पे। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट अगर देखेंगे टॉपिक में तो citizenship provision in Jammu Kashmir, ये तो हमारा देखिए अभी तो डिसॉल्व हो गया है, ये इसका जो स्टेटस था प्रिविलेज वाला, तो इसमें क्या है कि प्रोविजंस ख़त्म हो गए हैं। लेकिन इसमें अगर आपको पढ़ना है तो जम्मू एंड कश्मीर के बारे में पूरा बढ़िया से पढ़ना है, क्योंकि ये बहुत ही रिसेंट न्यूज़ था पिछले ईयर का, तो इसे जानना बहुत ज़रूरी है। और अभी भी कुछ ऐसे स्टेट है जिसको प्रिविलेज कैटेगरी में रखा गया है और वहाँ के लोग एक अलग तरीके के प्रिविलेज को एंजॉय करते हैं, उसको भी जानना है उस स्टेट का। और साथ ही साथ में कुछ ऐसे खास सिटीजन्स हैं जो जिसको एक प्रकार से प्रिविलेज मिला हुआ है, जो कुछ चीज़ों को एंजॉय करते हैं, जैसे अच्छे अच्छे पोस्ट में प्रेसिडेंट हो गए, पीएम हो गए, गवर्नर हो गए, या फिर कुछ जो प्रिविलेज जिन जिन चीज़ों को मिला हुआ है उसके बारे में जानने की ज़रूरत है, है ना। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा वो फंडामेंटल राइट्स है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है my dear, ये सब चीज़ें। आप चाहे तैयारी कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, या फिर आप किसी भी प्रोफेशन से जुड़े हुए हों, आपको अपने कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन, आपके कंट्री का हिस्ट्री बैकग्राउंड, ये सब चीज़ें और अपने कंट्री का इकोनॉमिकल बैकग्राउंड के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसी लहजे से आप पढ़ भी सकते हैं और अगर आप तैयारी कर रहे हैं कमीशन का तो समझिए कि आपके पास बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ है इस वक्त। आप इस अपॉर्चुनिटी को बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए और सारी चीज़ों को आप एकदम डेप्थ से पढ़िए और उसको एक प्रकार से अच्छा प्लेटफॉर्म पर लेके चलिए। तो आखिर फंडामेंटल राइट्स लोगों को देने के क्या इसका सिग्निफिकेंस था? हम लोग कभी साइंस में पढ़ते हैं कि फंडामेंटल फोर्सेस हैं, जिस फोर्स को कभी ख़त्म नहीं हो सकता, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स कभी ख़त्म होगा? नहीं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स कभी ख़त्म होगा? नहीं। न्यूक्लियर फोर्स कभी ख़त्म होगा? तो आखिर उसी तरह से लोगों को इसको फंडामेंटल राइट्स क्यों दिया? हाँ, यह फोर्स, यह जो राइट है, यह राइट कभी भी आपसे कोई भी इंक्रोच नहीं कर सकता है, लेकिन कुछ सर्टेन केसेस में आपका इंक्रोच कर सकता है, आपका छीना जा सकता है। लेकिन उसमें भी लाइफ एंड लिबर्टी का जो आपका जो राइट है उसको कभी नहीं छीना जा सकता है, जो ट्वेंटी वन में है, है ना। तो इन सब आर्टिकल को कभी नहीं छीना जा सकता है। तो हमें जानना है इसमें राइट टू इक्वालिटी क्या है, राइट टू फ्रीडम क्या है। जो आर्टिकल अगर हम पढ़ेंगे जो फंडामेंटल, तो ये एक्चुअली बारह से पैंतीस तक की बात है, है ना, लेकिन हम लोग चौदह से लेकर के से बत्तीस तक पढ़ते हैं, ठीक ना। तो फिर हमें देखना है इसमें कि राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, मान लीजिए किसी के शोषण हो रहा है तो शोषण के विरुद्ध का अधिकार क्या है। Right to freedom of religion, आपको धार्मिक स्वतंत्रता क्या क्या मिलती है। Cultural and educational right, right to constitutional remedies, आपको संविधान में दिए गए अनुच्छेद, दिए गए पावर को जब तक आप यूज़ नहीं करेंगे तो वह संविधान में दिया गया। अब मान लीजिए आपको खाना वाना सब बना करके दे दिया है लोग, लेकिन आपको खाने का परमिशन ही नहीं है, आप उसको खा ही नहीं सकते हैं, आपको खाने के लिए कोई बर्तन ही नहीं है, तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है ना, मेरा भूख तो नहीं मरा ना। तो उसी तरह से यहाँ पे है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में आपको अगर राइट दिया हुआ है तो उसका रेमेडीज़ क्या है, उसको आप यूज़ कैसे कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है difference between the procedure establish by law, very very important, बहुत ही ये इम्पोर्टेंट है। ये इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और आपका पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि procedure establish by law and due process of law, ये दोनों में डिफरेंस क्या है, तो इस चीज़ को जानना है हमें, ये दोनों में डिफरेंस क्या है। और लास्ट, सेकंड लास्ट जो है हमारा रिट्स, रिट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पांच तरह का जो रिट है वो जारी होता है, पांच तरह का रिट, इस रिट को जानना जरूरी है क्योंकि देखिए जो आर्टिकल थर्टी टू है हमारा, article thirty two, article thirty two में बात जो कहा गया है वो हमारा है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, उसी के अंतर्गत हमें पांच रिट्स पढ़ने हैं। उन पांचों रिट्स को पढ़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये पीटी में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि हेबियस कॉर्पस क्या है, है ना, मैंडमस क्या है, इन सब चीज़ों से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा लास्ट टॉपिक इसमें कि रिस्ट्रिक्टिव लिमिटेशंस ऑफ फंडामेंटल, कुछ ऐसे देखिए आपको अगर राइट्स दिया हुआ है, हम ये बात कह रहे हैं कि हमारा फंडामेंटल राइट्स को कोई इंक्रोच नहीं कर सकता है, तो कुछ ऐसे आपके लिमिटेशंस भी हैं कि फंडामेंटल राइट्स को जब आप यूज़ है आपके अवेल कर रहे हैं तो उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी हैं आपके पास। इसी तरह से डीपीएसपी का देखिए, जब कभी भी कोई भी राज्य, राज्य कभी कभी हम लोग देश को भी रिप्रेजेंट करते हैं तो राज्य बोलते हैं, आप बुक वगैरह पढ़ेंगे तो राज्य भी बोला जाता है, और स्टेट जो हमारा होता है, प्रांत जो होता है उसको भी राज्य बोलते हैं। तो हमारा कोई भी केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, जब कभी भी कोई भी पॉलिसीज बनाती है, जब कोई भी एक्ट बनाती है, कानून बनाती है, तो इसे ध्यान में उनको रखना होता है। Directive principle of state policy, अगर इसे ध्यान में रख करके पॉलिसी बनाया जा रहा है तो समझिए कि वह जो पॉलिसी है, वह जो एक्ट है वो बहुत ही फिजिबल होगा, क्योंकि आपको directive principle of state policy, state और केंद्र के बीच में क्या रिलेशन होगा, किस तरह से इसको बॉन्ड बना करके चलना होगा। अब ऐसा नहीं है कि राज्य वाला को ऐसा कानून पारित कर दिया कि बोल दिया कि रेलवे मेरा है जी, अब भाई बताइए रेल क्या केंद्र का है कि राज्य का है। तो इस तरह की चीज़ों को ध्यान में रखना है, है ना। अब ऐसा सर, राज्य सरकार ऐसा मान लीजिए कोई स्टेट है, झारखंड सरकार ऐसा कुछ बिल पारित कर दिया कि झारखंड वालों के लिए अलग से सिटीजनशिप कार्ड जारी करने लगे, तो ऐसा नहीं है। तो उन सब चीज़ों को भी ध्यान रखना है। तो डीपीएसपी के अंतर्गत हम लोग देखेंगे उसका बेसिक बेसिक फीचर्स क्या है, डायरेक्टिव्स क्या है, इकोनॉमिक एंड सोशल डीपीएसपी क्या है, गांधीयन डीपीएसपी क्या है कि गांधी जी का जो क्या क्या सिद्धांत था डीपीएसपी को लेकर के, सो, सोशल वेलफेयर को लेकर के। एडमिनिस्ट्रेटिव डीपीएसपी क्या है, DPSP related to international peace, international peace को एस्टेब्लिश करने के लिए। इससे क्वेश्चंस आया हुआ है बहुत बार ऑब्जेक्टिव में कि डीपीएसपी में कौन सा आर्टिकल के अंदर इंटरनेशनल पीस को मेंशन किया हुआ है, डायरेक्ट आपके आर्टिकल पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो वो 51, 50 ये सब चीज़ आप देख लीजिएगा, है ना। नेक्स्ट है हमारा इम्प्लीमेंटेशन ऑफ डीपीएसपी, डीपीएसपी का इम्प्लीमेंटेशन कैसे करते हैं। नेक्स्ट है fundamental rights and directive principle of state. आखिर देखिए आपको ध्यान में अभी मैंने कुछ देर पहले बताया कि जब कभी भी राज्य सरकार या केंद्र सरकार जब भी कोई पॉलिसी निर्माण करती है, जब कोई एक्ट बनाती है, तो उसमें लोगों का जो है फंडामेंटल राइट्स का भी ध्यान रखा जाता है और साथ साथ में उसको पॉलिसी बनाना होता है तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का। तो इसमें लेकर के, तो इस मुद्दे को लेकर के राज्य के बीच में, यानी केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, उसके बीच में क्या कंट्रोवर्सी है कि आपको तो आपका फंडामेंटल राइट्स को भी प्रोटेक्ट करना है और साथ साथ में हमें डीपीएसपी के डायरेक्टर्स डायरेक्टिव्स को भी मिला करके चलना है। क्लियर है? तो इन सारी चीज़ों को, कंट्रोवर्सी को भी समझने की ज़रूरत है।
अगर आपको राइट मिला हुआ है तो आपको ड्यूटीज़ भी हैं, है ना, तो आपको ड्यूटीज़ भी मिला हुआ, फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो आपका पार्ट फोर का ए सेक्शन में लिखा हुआ है, फिफ्टी वन ए आर्टिकल के अंदर ये सारी चीज़ें मेंशन। तो इसके फीचर्स को समझेंगे कौन कौन से ड्यूटीज़ हैं, है ना। सेवन्थ नंबर में अदर प्रिंसिपल, कुछ ऐसे अलग अलग सिद्धांत है उसके बारे में भी हमें जानना है, जैसे process of law making in India, Bharat में किस तरह से लॉ बनाया जाता है, role of constitution in extra constitution, जैसे यहाँ पर देखिए समझिएगा, अभी जो मैं syllabus डिफाइन किया हूँ, अगर आप एम लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे polity के लिए या फिर अदर कोई बुक पढ़ेंगे तो आप जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे देखिएगा एक होता है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, एक होता है नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, एक होता है एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज इसको बोल सकते हैं, या स्टैट्यूटरी बॉडी भी बोलते हैं उसे, है ना। तो आप समझिएगा कि हमें कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ भी पढ़ना है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जैसे मान लीजिए आपको एग्जांपल के तौर में इलेक्शन कमीशन, ठीक है, upsc, है ना, उसके बाद आपका हो गया national commission for schedule caste, national commission for schedule tribe, ये जो सारी चीज़ें हैं। उसके बाद कैग हो गया आपका कंट्रोल, है ना, audit and general, controller audit and general, इसको ये सब सारी जो संस्थाएँ हैं ये आपको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में, और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में जैसे मान लीजिए सीबीआई पढ़ रहे हैं, है ना, उसके बाद वुमेन कमीशन पढ़ रहे हैं, तो इन सब चीज़ों का नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो इन सब चीज़ों में लॉ बनाने का क्या-क्या नियम है, किस तरह से ये काम करते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, इसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। बेसिक फीचर्स, बेसिक स्ट्रक्चर क्या है लॉ आपका, जो कैसे इसको इस सारी चीज़ों को इन्वॉल्व किया जाता है। उसके बाद डिफरेंट टाइप ऑफ मेजोरिटी, है ना, अलग-अलग तरीके का जो मेजोरिटी है रिक्वायर्ड है Indian Constitution में, उस सब के बारे में देखना है। DPSP, fundamental right, doctrine, terminology, कुछ कुछ ऐसे टर्मोलॉजीज हैं जो आपको इस चैप्टर के अंदर जो आपको देखने को मिलेगा अदर प्रिंसिपल के अंदर में, तो उन सब चीज़ों को भी देखना है, देख करके चलना है। उसके बाद सेपरेशन ऑफ पावर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सेपरेशन ऑफ पावर अगर अच्छा से मेंटेन नहीं हुआ तो कभी-कभी आप देखते हैं कि आ, सुप्रीम कोर्ट के पास जो पावर नहीं है वो भी कर सकते हैं, कर देता है। केंद्र सरकार के पास जो पावर नहीं है वो कर दिया। मान लीजिए स्टेट्स के पास कौन-कौन से पावर है उसी क्षेत्र में वो काम कर सकता है। अब ऐसा नहीं है कि केंद्र केंद्र सरकार है और राज्य सरकार के जो लिस्ट में जो बातें लिखा हुआ है अब उस पर वो कानून बनाना शुरू कर दिए। तो इसके बारे में देखना है कि सेपरेशन ऑफ पावर, जुडिशरी के अंदर में पावर किस तरह के है, एडमिनिस्ट्रेशन के पावर के अंदर किस तरह से है, लेजिस्लेटिव में पावर किस तरह से डिवाइड किया हुआ है, सेपरेशन है, इस बारे में भी देखना है। स्टेट और केंद्र के बीच में, स्टेट है ना और सेंट्रल के बीच में किस तरह से हमारा पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है, इसके बारे में पढ़ना है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। जब तक अगर पावर का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा तो एक प्रकार से अच्छे से चीज़ें नहीं चल पाएगा। अब सभी लोग राजा हो जाएंगे तो फिर मतलब राजा का तो कॉन्सेप्ट बात ही नहीं करना है, एक्चुअली वो ज़माना चला गया। मेरा कहने का मतलब कि एक एडमिनिस्ट्रेशन, एक बॉडी पर अगर बात किया जाए, है ना, तो अगर मिल जाता है अथॉरिटी तो एक प्रकार से वो किस तरह से डिक्टेटरशिप हो जाता है। तो ये चीज़ मेंटेन करने के लिए हमें पावर का सेपरेशन की ज़रूरत है। तो अमेरिका में किस तरह की चीज़ें हैं, यूके में किस तरह की चीज़ें, और चेक एंड बैलेंस हमेशा होते रहना है इस प्रोविजंस में, कोई भी ऐसे सुप्रीम ना हो जाए, है ना। जुडिशियल रिव्यू क्या है, मान लीजिए कुछ ऐसा कानून बना दिया अपने पावर को दिखाने के लिए तो उसका जुडिशियल रिव्यू जरूर है, ज़रूरी है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं है, है ना। Concept of separation of power क्या कॉन्सेप्ट है, इन सब चीज़ों को देखना है। नाइन्थ नंबर चैप्टर की अगर हम बात करें तो इसमें comparison between the Indian constitution scheme with that of other countries. Other जैसे कहने का मतलब जब कभी भी हम भारतीय संविधान को पढ़ेंगे तो भारतीय संविधान में जो जो स्कीम है, जो जो नियम कानून है, उसको यूएस के साथ कंपेरिजन करके देखेंगे, यूके के साथ देखेंगे कंपेरिजन करके, इंडिया के नेबर कंट्री के साथ में हम लोग कंपेरिजन करके देखेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है। आ, थोड़ा सा कंपैरिजन करके अदर अदर कॉन्स्टिट्यूशन के, अदर अदर कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन। अब हम लोग टेंथ नंबर चैप्टर में देखते हैं। टेंथ नंबर चैप्टर जो हमारा यूनियन एंड स्टेट का है। यूनियन एंड स्टेट जब कभी भी आप समझते होंगे कि किसी भी राज्य का निर्माण, किसी भी राज्य को अगर बनाना हो या फिर किसी अदर कंट्री से हमें किसी अपने स्टेट में शामिल करना हो तो उसके लिए कौन-कौन सी बातें होते हैं, तो ये आप पढ़िएगा। स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, इसको ब्रीफ में पढ़ लीजिएगा। उसके बाद कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं इंडिया, आपका जो component of Indian territory, Indian territory के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट हैं। Process of formation of new state, अगर कोई भी नया राज्य बनाना है तो उसके लिए क्या क्या प्रोसेस होता है, इसको जानना बहुत ज़रूरी है my dear, क्योंकि ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर जोनल काउंसिल क्या होता है, जोनल काउंसिल जो आपका east west north south centre को लेकर के जो बनाया जाता है और सभी स्टेट के जो सीएम भी शामिल होते हैं इसको, तो इस जोनल काउंसिल को समझना है। यूनियन टेरिटरीज़ को समझना है जो हमारे यूटीज़ हैं। उसके बाद special provisions for state, state के लिए अलग अलग जो प्रोविजंस दिए गए हैं उसके बारे में पढ़ना है। जैसे नॉर्थ ईस्ट में कंट्री, नॉर्थ ईस्ट में स्टेट जो है उन लोगों को अलग अलग प्रोविजंस दिए गए हैं, उस प्रोविजंस को भी जानने की हमें ज़रूरत है। नेक्स्ट जो चैप्टर है हमारा वो functions and responsibilities of the union and state. State और यूनियन के बीच में क्या क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, क्या है लिखा हुआ है, regulating function of government, development function of government, service providing function of government, किस तरह का वो सर्विस को प्रोवाइड करती है, प्रॉब्लम्स इन इम्प्लीमेंटेशन। आप देखते हैं कि भारत सरकार के द्वारा राज्य सरकार के जो भी फंक्शंस है, जो भी चीज़ें हैं, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या क्या चैलेंजेज हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। जैसे आप देखते होंगे कि अभी भी बहुत ऐसे स्टेट हैं जैसे नागालैंड वगैरह या आपका नॉर्थ ईस्ट एरिया में पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने के लिए बहुत सारी डिफ़िकल्टीज आती है। एक बार चुनाव हुआ वहाँ पे तो वहाँ के जितने भी सरपंच मुखिया लोग जो भी थे, वह कहना था कि कोई भी महिलाएँ नहीं ला नहीं बनेंगी यहाँ के, यहाँ का रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि नहीं बनेंगी, वहाँ पे पुरुष जैसे मतलब पुरुष मतलब महिलाएँ नहीं निकल सकती नहीं कर सकती। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कहता है कि थर्टी थ्री परसेंट जो है, थर्टी परसेंट आपका महिलाओं को रिजर्वेशन दिया है, इसको इम्प्लीमेंट कीजिए। भाई इम्प्लीमेंट भी करना है हमें उस सारी चीज़ों को, और साथ में यह भी देखना है कि लोगों का जो रूढ़िवादी व्यवस्था है पहले से है ना, कि नहीं हमारी महिलाएँ नहीं खड़ा होंगी मुखिया में, नहीं खड़ा होंगी इस पर, रिप्रेजेंटेटिव में। तो इस चीज़ को भी एक चैलेंजेस है सरकार के पास, तो इस सब चीज़ों को भी जानना जरूरी किस तरह के प्रॉब्लम्स हैं। उसके बाद रिकमेंडेशन फॉर इम्प्रूवमेंट्स, कुछ इम्प्रूव करने के लिए कुछ कुछ रिकमेंडेशंस हैं उसके बारे में पढ़ना है। जैसे बहुत सारे रिकमेंडेशन है कि कुछ गाइडलाइंस हैं, रिकमेंडेशन हैं आपको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी जारी किया जाता है। कुछ अच्छे अच्छे जैसे पहले से डीजीपी रह चुके हों या फिर सेक्रेटरीट में अच्छे जगह पे रह चुके हों, अच्छे पोस्ट पद पोजीशन पे, या फिर कुछ ऐसे कमी, कमेटी गठन किया गया हो, उन लोगों का रिकमेंडेशन किया है। जैसे आप देखते होंगे आज के डेट में कि पुलिस अगर किसी को कस्टडी में ले लेती है तो पूरा थाने में कुटाई करने लगती है। तो सुप्रीम कोर्ट का गाइडलाइंस है कि सारी चीज़ों को आप थाना को सुपरविजन में कीजिए, सारे कैमरा वगैरह लगाइए, किसी को कस्टडी में रखने के बाद उसकी मौत ना हो जाए, तो इस तरह का रिकमेंडेशन आपका सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी है। तो इसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए भाई, वहाँ पे कैमरा लगाया जाता है लेकिन बोल देता है कि कैमरा आप काम नहीं करने लगा, ये वो दिस दैट है ना, तो इस तरह की चीज़ों को देखने को मिलता है। तो प्रॉपर एक एग्जीक्यूशन, ई गवर्नेंस का मतलब क्या है, जिसके बाद हम लोग पढ़ेंगे Good Governance, तो यही तो मतलब है। चलिए नेक्स्ट जो है हमारा इंटर है ना, inter relationship between union state and local government in implementation of law. कहने का मतलब है कि देखिए जब तक केंद्र सरकार और जो नीचे की जो व्यवस्थाएं हैं लोकल गवर्नमेंट, क्या कहा जाता है, decentralisation, decentralisation and local government और केंद्र के स्टेट के जितनी भी सरकारें हैं किस तरह से इन लोग का इंटर रिलेशनशिप है, किस तरह से काम करते हैं ये, है ना। नेक्स्ट है constitutional provisions related to the financial devotion devotion, उसके बाद इशू ऑफ फाइनेंशियल डिवोशन, ये सारी चीज़ें तो कंप्लीट करना है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है, नेक्स्ट जो चैप्टर है वो हमारा issue challenges pertaining of federal structure. Federal structure के बारे में बहुत ज़रूरी है पढ़ना, है ना। इनको संघात्मक राज्य भी बोलते हैं, संघात्मक स्ट्रक्चर, है ना। एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन को पढ़ना है, लेजिस्लेटिव और फाइनेंशियल रिलेशन को पढ़ना है कि किस तरह से, अगर मान लीजिए ये हमारा फेडरल स्ट्रक्चर है, फेडरल स्ट्रक्चर कहने का मतलब है कि कोई भी स्टेट अलग-अलग थोड़ी-थोड़ी पावर जो रखते हैं तो वो एडमिनिस्ट्रेशन में कितना पावर रख सकते हैं, है ना। उसके बाद वो लेजिस्लेटिव में कितना पावर वो रखते हैं, फाइनेंशियल रिलेशन में वो कितना पावर को रख रहे हैं, इस तरह। उसके बाद इस चीज़ का जो मिसयूज होता है, राष्ट्रपति प्रेसिडेंट रूल होता है तीन सौ छप्पन, वो किस तरह से इसका मिसयूज किया जाता है। कभी-कभी आप देखते होंगे कि किसी भी स्टेट का जो कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है वो अगर आपका फेल्योर हो जाता है तो वहाँ पे डायरेक्ट राष्ट्रपति शासन बोल देते हैं, प्रेसिडेंट रूल लगा देते हैं। तो वही issue related to the concurrent list, concurrent list जो है ना, कंकरेंट लिस्ट उस लिस्ट को बोलते हैं जिसमें यूनियन भी और स्टेट भी कानून बना सकती है, और साथ ही साथ में ज़्यादातर होता है इशू इसमें क्या कि यूनियन बना दिया कानून तो स्टेट का कानून पहले से जो बना हुआ था वो डिजॉल्व हो जाता है। तो इसमें लगातार बहुत बार इसमें डिस्प्यूट रहता है, बहुत सारा इशूज रहते हैं, तो इसके बारे में पढ़ना है। आगे क्या लिखा हुआ कि issues related to appointment of government, governor, governor का अपॉइंटमेंट लेकर लेकर के क्या इशूज़ हैं, है ना। अभी देखते होंगे आप लोग कि हर स्टेट में अपना जो केंद्र सरकार होती है वो अपने स्टेट में अपने माइंडसेट के लोगों को वहाँ पे गवर्नर बना करके रखते हैं। तो इसमें एक इशू है कि क्या इसमें ट्रांसपेरेंसी और ज़्यादा एक्यूरेसी के लिए क्या वहाँ पे जो नियुक्ति हो उसके नियुक्ति में क्या जब शुरू में कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था तो एक बात भी आई थी वहाँ पे कि नहीं, जो गवर्नर का आपका जो सिलेक्शन होगा, जो वहाँ पे नियुक्त किए जाएंगे, उनका भी चुनाव करवा दिया। तो फिर बताया गया कि भाई सीएम का तो चुनाव के तहत तो आ ही रहे हैं वो, तो गवर्नमेंट भी, गवर्नर भी आ जाएंगे, तो फिर दोनों का पावर का मतलब क्या रह जाएगा, बोलेगा हम भी तो जनता से चुन करके आए। तो इस पर मुद्दे बनते रहते हैं कि आखिर इसको डायरेक्ट अपॉइंट जो किया जाता है, सेलेक्ट किया जाता है, तो इसके बारे में क्या होना चाहिए, ताकि आप कभी-कभी ये भी देखते होंगे कि गवर्नर का अपॉइंटमेंट बहुत ही एक प्रकार से जो केंद्र में सरकार होती है उसी का रिकमेंडेशन के आधार पर होता है, तो राष्ट्रपति फाइनल साइन कर ही देते हैं क्योंकि उन्हीं के वो लोग होते हैं, तो है ना। तो इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। Issues related to the state formation, है ना, poor devotion devolution of finance, है ना, reserving bill for presidential approval, कुछ ऐसे बिल्स हैं जिसको रिजर्व करके रखा जाता है प्रेसिडेंशियल अप्रूवल के लिए। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम, जो भारत सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा जो भी स्पॉन्सर्ड स्कीम होते हैं उसके बारे में क्या-क्या इश्यूज आते हैं इम्प्लीमेंटेशन में। बहुत बार कोई कोई स्टेट ऐसे अपना दिखाने लगता है कि हम आपका पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, तो इन सब चीज़ों में क्या प्रॉब्लम्स आते हैं। देखिए, आपको प्रैक्टिकली सारी चीज़ों को जानना है, आपको रट्टाफिकेशन की तरह से कोई भी चीज़ों को यूज़ नहीं करना है। आप पढ़िए और अपने माइंड को थोड़ा सा ब्रॉड वे में इसको समझने की कोशिश करेंगे, है ना। Special package for different state, अलग अलग स्टेट के अलग अलग पैकेज भी मिलते हैं किसी स्टेट डेवलपमेंट के लिए, है ना। उसके बाद देखना है कि issue between the between state and केंद्र, यानी सेंटर और स्टेट के बीच में 1990 रिफॉर्म के बाद। उसके बाद देखना है कि फॉरेन पॉलिसी हमारा क्या है, सेंट्रल पॉलिसी क्या है और स्टेट पॉलिसी के बीच में क्या रिलेशन है। जब कभी भी आप देखते हो कंपनी आनी है जानी है तो उसके लिए क्या क्या सरकारों के बीच में क्या क्या पॉलिसी है, क्या क्या नियम है। अब देखते हैं प्रेसिडेंट्स के बारे में। प्रेसिडेंट के बारे में हम लोगों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, इसका इलेक्शंस का प्रोसीजर क्या है, इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है। वोटिंग करने का जो एक प्रकार से जो देखिएगा राष्ट्रपति के चुनाव में जो वोट वोटिंग किया जाता है वो आपका सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के तहत होता है, ठीक है। तो उसके बारे में देखना है कि इसके में क्या क्या चीज़ें हैं। प्रेसिडेंट है ना, प्रेसिडेंट्स टर्म ऑफ ऑफिस, इसके कितने साल का ऑफिस होता है, एग्जीक्यूटिव पावर क्या है इनके पास, लेजिस्लेटिव पावर क्या है और इनके पास जुडिशरी पावर भी होता है क्या, उस चीज़ को भी देखना है। इमरजेंसी पावर क्या है, फाइनेंशियल पावर क्या है, मिसलेनियस पावर क्या है और जुडिशियल पावर इनके पास क्या है, ये सब चीज़ों को जानना जरूरी है। प्रेसिडेंट इम्पीचमेंट, प्रेसिडेंट को कैसे हटाया जा सकता है, प्रेसिडेंट एज ए नोमी है ना, नॉमिनल हेड, जो प्रेसिडेंट है हमारे यहाँ पे इंडिया पे वो सिर्फ और सिर्फ एक प्रकार से नॉमिनल हेड के रूप में है, नाम मात्र के, बाकी तो काम हमारे पीएम करते हैं, ये केवल साइन का काम करते हैं। तो इशू पढ़ना है कि ऑर्डिनेंस का भी ये पावर ऑर्डिनेंस जारी करते हैं, ऑर्डिनेंस पावर करने का इसके पास क्या क्या पावर है, है ना। पासेस ऑफ बिल का भी ये बिल को पास कर सकते हैं। फिर से मिस यूज़ जब होता है इमरजेंसी प्रोविजंस का, जैसे हम लोगों ने आगे देखा था तीन सौ छप्पन आर्टिकल का मिस यूज, पार्डन पावर है इनके पास और कॉलिशन पावर है, तो इसको भी देखना है। फोर्टीन नंबर चैप्टर में अगर देखेंगे तो वाइस प्रेसिडेंट के बारे में देखना है, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में ये सब चीज़ें पढ़ लेना, ऑफिस, इसके टर्म्स एंड कंडीशन, कैसे चुनाव होता है, इसके फंक्शंस क्या है, ये सब चीज़ों को। नेक्स्ट जो चैप्टर है हमारा वो प्राइम मिनिस्टर है। प्राइम मिनिस्टर के बारे में इसका अपॉइंटमेंट कैसे होता है, इनका इनका अपॉइंटमेंट के बारे में जानना है, इनका फंक्शन के बारे में जानना है, role of prime minister with respect to, किसके रिस्पेक्ट में, तो रिस्पेक्ट में हमारा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर COM है ना, प्रेसिडेंट के साथ में इनका क्या है ना, लोकसभा में, पॉलिटिकल पार्टी में, कॉलिशन गवर्नमेंट में क्या इनका रोल है, किस तरह से ये चीज़ों को करते हैं। तो आज का डिस्कशन में हम लोग यहीं तक डिस्कस करते हैं जो हमारा डिस्कस कर रहे थे polity सेक्शंस का जो syllabus का, तो इन सारी चीज़ों को आप बाकायदा बहुत अच्छे से लिख लीजिए ए फोर साइज़ पेपर में, और इन सब चीज़ों पर आप रिवीजन पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए। और एन सी ई आर टी के जो बुक है उसको आप पढ़िए, नहीं तो एम लक्ष्मीकांत की बुक को आप लगातार पढ़ते रहिए, इस तरह से तैयारी को जारी रखिए। नेक्स्ट वीडियो में रिमेनिंग जो चैप्टर्स बचे हुए हैं उसको हम लोग जिक्र करेंगे और Good Governance के बारे में भी हम लोग सारा syllabus को कवर करके चलेंगे। यह जो हमारा polity का जो syllabus होगा एक या दो वीडियो में और कंप्लीट कर देंगे, उसके बाद फिर हम लोग इकोनॉमिक का syllabus को डिफाइन कर लेंगे। इस तरह से चार चीज़ों का हम लोग का हो जाएगा। Then after हम सारा syllabus को कंप्लीट करने के बाद हम कोशिश करेंगे कि एक एक चैप्टर का सारा टॉपिक को डिस्कस करें इसी तरह से आप लोगों के पास। और तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, thank you very much.